आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और ओपन AI का टूल जिसमें आप लोग सिरफ और सिरफ टेक्स्ट को लिख कर एक पूरी वीडियो करेट कर सकते हैं वहीं से वाइस ओवर भी होगा वहीं से टेंप्लेट भी सिलेक्ट होगा और वहीं से आप लोग सक्रीप्ट भी लिख सकते हैं दो मिंट के अंदर-अदर में आप लोगों को यहां पे एक वीडियो रेडि करके दिखा दूंगी गूगल पे आप लोगों ने टाइप करना है मेटा एई वीडियो जनेरेटर यही टेक्स आप लोगों ने सेम टाइप करना है और यह सबसे पहली साइट खड़ी हुए आप लोगों ने इसको ओपन कर लेना है इसको open करने के बाद आप लोगों ने सबसे पहले यहाँ पे अपना account करियेट करना है अगर आपका account बना होगा तो sign up पे click करके पहले यहाँ पे अपना account करियेट करेंगे बिल्कुल easy काम है आप लोगों ने अपना username लिकना है अपना email लिकना है अपना password लिकना है उसके बाद आपने continue कर देना है मेरे यहाँ पे account बना हुआ है तो मैं simply इसको login पे click करके अपना account open कर लोगी आप यहाँ पे हर तरह के platform के लिए वीडियो बना सकते हैं ना सिर्फ YouTube चैनल पे upload करने के लिए बलके जिस भी platform से आप लोगों को earning हो रही है यहाँ पे आप लोगों उसी इसाब से free videos को create कर सकते हैं तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है यहाँ पे आप लोगों ने अपनी से क्रिप्ट लिखनी है किस तरह की आपको वीडियो बनानी है यहाँ पे as a sample script लिखी हुई है तो इसी तरह से आप लोगों ने यहाँ पे कोई भी script लिखते नहीं है यहाँ पे आप लोगों ने अपनी script लिखते जाना है अगर आप लोगों के पास पहले से लिखी हुई कोई script available है आप लोगों ने कहीं से उसको copy किया है या कहीं और लिखी है तो यहां पे आप उसको पेस्ट कर सकते हैं सही हो गया उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है यहां से टेंप्लेट चूज कर लेना है कि आप लोगों ने किस टेंप्लेट पे वीडियो क्रियेट करनी है उसके बाद यहां पे आपने सिलेक्ट करना है अपना Playацchnitt फाम के लिए इस प्रताहूं विडियो बला रहा है इंस्ताग्राम की रिय बना रहा है इसपरेशन चाहिए रिमेंटिक एंगरी पराइट का जिस भी तरह का आपको music चाहिए यहां से आपको copyright free music मिल रहा होगा उसके बाद यहां से आप लोग जो है वो इस text को छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं सही हो गया यहां से आप लोग जो है वो अपने text का color change कर सकते हैं आपको किस color में चाहिए तो इसतर अगरके आप लोग इसकी different settings को देख सकते हैं उसके बाद अगर आप लोग के पास कोई audio file पड़ी हुई है तो आप upload के option पे क्लिक करके यहां से कोई भी audio file आप उठा सकते हैं जिसको भी आप अपनी वीडियो में लगाना चाहते हैं तो यह सारी setting करने के बाद आपने क्या करना है कि अपनी template को अपने प्लेट को चोटा या बड़ा भी कर सकते हैं यह सारा काम करने के बाद आपकी जो वीडियो है वो ready हो जाएगी आपने क्या करना है डाउनलोड की ऑप्शन पे क्लिक करना है यहां पे आप लोग को वीडियो की quality मिल जाएगी कि जो आपने प्रिपेर किया है वो आपको वीडियो की फॉर्म में चाहिए गिफ की फॉर्म में चाहिए या इमिज की फॉर्म में चाहिए तो यहां से आपने अपना फॉर्मेट सिलेक्ट करना है उसके बाद वो आपकी वीडियो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी